हलो बच्चो कैसे है एक नंबर चलिए हम भी बहुत अच्छे है और उमीद कर रहे हैं आप सभी लोग परहाई कर रहे होंगे अच्छे से क्योंकि हम भी आपको लगतार लेक्चर बना के बेज रहे हैं यह है इलेक्ट्रो स्टाटिस्टिक्स का टूएंथ लेक्चर आप अगर आपने नहीं देखा है तो आप लेक्चर जरूर देखो फिर टूएल्थ में आ रहे हो तो बहुत बड़ा गलती कर रहे हो तो चलिए चालो करते हैं चालो करने से पहले आपको पता हम क्या मूलने वाले मैं हूँ विकास सर और यह हम सब का चैनल विद्यास्तिली वाल पॉटेञा करना है तो बिद्यास्तिली वालि सर नकिया हमने आपको क्या परा घिया जेस्ट-्रिकल्व कर लो हमने लिखके रख लिया आप हमुले हमने आपको पभाया है था इलेक्त्रिक पोटेंटिजल पोटेंचियल क्या होता है दो यह वपोटेंशियल दू he is liht disk वाल जाने में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक AI से वी कि ओके उसके आपको डिलीफिन करें उसमें ऐसा मिला होगा वार कटारी मुविंग चार्ज फॉरम लेता में किया गया वॉर्क डटन, जाइंट जले जाते हैं इतना वपर बन होता है ए से बी तब ठीक है उसके बाद देखिए यहां पर आपको यह मिला होगा एलेक्ट्रिक पोटेंशियल डियू टू पॉइंट चाज हमने रख दिया क्यू सोर्स चार्ज वो कितना पोटेंशियल बनाएगा आपने चारों तरफ तो क्यों भाया और पोटेंशियल डिफंश सहन को पोटेंशियल रख में और पोटेंशियल और और इव्डंच नोत रिखिवरेंगे आप लोग तो note क्या लिखेंगे, the potential of Earth is zero. earth का potential कितना है ? क्यों क्योंकि earth को reference में लिया गया है और तो क्या लिए गया है reference ज्यान सुनो प्रिथभी को माना गया है reference इससे तूलना करना है अगर हमारे पास दूअब जेक्ट है अगर इस object का potential और से ज्यादा है तो इसको positive बोलते हैं अगर इसका potential इससे कम है तो इसको negative बोलते हैं अर्थ को क्या माने है जीरो जीरो से हर चीजे स्टार्ट होगा समझ में आ गया तो अर्थ का potential को क्या मानते हैं जीरो मानते हैं याद रखेंगे इस बात को note है चलिए अभी हम लोग पढ़ेंगे potential due to group of charge या सुपर इलेक्ट्रिक फिल में पढ़ाता कि बहुत सारे चार्ज अगर है सभी लोग मिलके अगर इलेक्ट्रिक फिल बना रहें तो टोटल इलेक्ट्रिक फिल चाहिए तो वेक्टर सम करो तो अब हम लोग पढ़ेंगे potential due to group of charge potential due to group of charges बहुत सारे चार्ज कितना potential बनाएंगे जैसे मालनों यहाँ पर मेरे पास q1 चार्ज है यहाँ पर minus q2 है यहाँ पर plus q3 है यहाँ पर plus q4 है और यहाँ पर एक point O है ठीक है एक point O है we want to calculate total potential at O due to this all charges समझ में आ गया इससे इसकी दूरी R1 है इससे इसकी दूरी R2 है इससे इसकी दूरी R3 है इससे इसकी दूरी R4 है समझ में आ गया यह वेक्टर में यह बस आ डिस्टेंस बता रहे है पोटेंसियल एक स्केलर है तो डारेक्शन बनाना नहीं परेगा एरो एरो तो देखो टोटल पोटेंसियल टोटल पोटेंसियल at point O due to number of charges क्या करेंगे हम लोग सम कर देंगे देखो वी इक्वल टो वी वन प्लस वी टू प्लस वी थ्री प्लस वी फोर ध्यान से समाझ ना पोटेंसियल के फर्मुले में चार्ज का साइन इंपॉर्टेंट है देखो इसको समझो वी का फामुला तुमने पढ़ा वन भाई फोर पाई अवसाले नौट क्यू बाई आर इसमें मैगनिट्यूड नहीं है उनली क्यू है यहां पर प्लस माइनस रखना है ठीक है और इलेक्रिक फील जो तुमने पढ़ा था उसमें वन बाई पोर पाई वसाले नौट उसमें मैगनिट्यूड ऑफ क्यू अपॉन आर क्योंकि वेक्टर में साइन का कोई महत्तों नहीं होता उससे डारेक्शन बतलता है समझ यहां के इस सान का महत Do Gre it अगर पोटйंशल नेगेट्व होगा तो कम हो जाएगा अगर उटेंशल पोजिटिव होगा तो जादा मतलब क्या दोनों से में तो नहीं यह ज्यादा है यह कम है लिख अगर इलेक्ट्रिक फिल्ड आपके पास 10 Newton पर कुलं, 10 Newton पर कुलं बताओ कौन ज्यादा कौन कम कोई ज्यादा कम नहीं है, दोनों इक्वल है, बस दोनों का direction उल्टा है, समझ में आ रहा है ना, इलेक्ट्रिक फिल्ड में साइन का कोई ज्यादा वैलू नहीं है, वैलू कम ज्यादा नहीं होगा, लेकि पोटेंस्केल में होगा, तो आपको इसमें साइन रखना है, चलो, तो आप देखो, कैसे निकलेगा, V1 कितना हो जाएगा, V1, 1 by 4 pi epsilon 0, plus Q1 upon R1, V2 कितना होगा, 1 by 4 pi epsilon 0, minus Q2 upon R2, ठीक है, एक और minus कर लो यहाँ पर, plus 1 by 4 pi epsilon 0, plus Q3 by R3, plus 1 by 4 pi epsilon 0, minus Q4 by R4, समझी किया होगा, आपको टोटल निकालने का तरीका, 1 by 4 pi epsilon 0, common आ जाएगा, और Q1 by R1, minus हो जाएगा, प्लस माइनस, Q2 by R2, Q3 by R3, फिर minus Q4 by R4, ऐसा ऐसा आएगा, इसको solve कर लेंगे, तो आ जाएगा, क्लियर हो गया, तो कोई जाता concept नहीं है, कोई मिला के बात क्या है, सब का potential लेलो, और charge का sign line रखना पड़ेगा है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हम लोग, आप पढ़े हैंगे, potential due to dipole, electric potential due to dipole, आपको याद है, electric field में भी पढ़े थे, dipole का electric field, यास, तो जो जो electric field में पढ़े है, सब potential में पढ़ो, सारा कुछ का potential पढ़ना होगा, गोला का, सीट का, सब का, देखो, जाहां सो देखेंगे, तो आप परने हम लोग, electric potential, electric potential due to dipole, electric dipole, याद होगा, dipole क्या होता है, dipole होता है, to equal and opposite charge, separated by small distance, यहाँ पर minus q, यहाँ पर plus q, और यह center होगा, dipole का, और यह distance कितना होगा, total, to a, अब हम लोग इसमें दो जगा मेंली निकालते हैं, एक इसके axial line पे, और दूसरा equatorial, तो पहला axial line पे निकाल लेते हैं, पहला, on, axial line, axial line को end on position भी बोलते हैं, end on position, एक किनारे के तरफ, समझ में आ रहा है, end on position, तो माल लो, यहाँ end on position में एक point P है, we want to find electric potential at point P, इस P की दूरी यहाँ से कितनी रखी गई, X, ठीक है, एक आर्टे थाम लो, तो let a point P, a point P मालो, at distance X from center of dipole, dipole के center से ओक्स दूरी पे है, we want to find, we want to find, we want to find, क्या निका हमना हमको, electric potential at P, तो सबसे पहले, यहाँ से distance देखेंगे, चार से दूरी होना चाहिए, तो X plus A आएगा, यह सब हम लोग किये हैं, डारेक्ट किसी दो हम लिग दे रहे हैं, फिर यहाँ से distance देखेंगे, तो X minus A आएगा, याद है सब को रहाँ, याद है कि नहीं, यह A, A है, तो हमको distance center से नहीं लेना है, चार्ज से लेना है, source charge से point तक का distance लेना है, याद हैना, तो बताओ, potential due to minus Q charge, यह पहले plus का निकाल लेते, पहले इसका ही निकाल लें, potential due to minus Q charge, तो कोई भी charge potential कितना बनाती है, तो B1 इसको नाम देदो, 1 by 4 pi epsilon 0 minus Q upon distance, क्या है, X plus A, ठीक है बच्चो, अब बताओ, फिर निकालेंगे potential, कहां पे निकाल रहे हैं, at P, at P due to plus Q charge, plus Q charge कितना potential बनाएगी, तो B2 नाम देदो, 1 by 4 pi epsilon 0 plus Q है, तो Q upon यहाँ से distance लेंगे, यहाँ से distance क्या है, X minus A, अब अभी परायत है हमने, कि अगर 2 charge हो, 3 हो, 4 हो, और आपको कहीं भी potential चाहिए, तो सब का plus कर दो, तो total potential, total potential at P, क्या करेंगे दोनों को, add कर देंगे, add कर देंगे, B1 plus B2, तो B1 किता है, यह minus के लिख ले, यह minus सामने लाके, लिख लो, minus 1 by 4 pi epsilon 0, Q upon X plus A, और plus 1 by 4 pi epsilon 0, Q upon X minus A, common लो, क्या common है, 1 by 4 pi epsilon 0, और Q भी common है, यहाँ बच्चे का, minus 1 by X plus A, plus 1 by X plus A, cross cross करो, cross multiply करें, यह इधार आजाएगा, तो minus X minus A, यह इधार चला जाएगा, plus X plus A, upon में, एक से करेंगे, यहाँ minus होगा ना बच्चो, हाँ, तो यह इधार चला गया, तो minus X plus A, चाहिए है, इधार गया तो sin change होगा, फिर नीचे आगया, A plus B, A minus B, यहाँ, X, X कट गया, 2A आगया, यहाँ धाइपोल मोमेंट, Q into 2A, नोट कर लिया आपने, नोट कर लिये क्या, फटाक से नोट कर लो, पॉस कर के वीडियो, चलिए, तो आगे बढ़ते हम लोग, ध्यान देंगे, इसको solve करना, उपर आगया, देखो, V निकाल गया हम दो, V on axial point, Q upon 4 pi epsilon नोट बहर है, उपर आगया 2A, और नीचे आगया identity, A plus B minus B, A का square minus B का square, Q into 2A, याद हो ऐसाब को, P equal to Q into 2A, dipole moment, तो रब दो इसको, 1 by 4 pi epsilon नोट, और P upon X square minus A square, यह derivation आगया, बट इसमें कि special case किया जाता है, neglect कर दिया जाता है, ठीका है, ऐसा लिखते है, याद होगा, since A is very small than X, so neglecting, so neglecting A, A को हटा दो, तो V का formula दिखेगा, 1 by 4 pi epsilon नोट, P upon X square, this is your final answer, ओके बच्चों, यह axial point है, बहुत असान है, electric field वाले से भी असान है, उसमें तो direction होगर अभी देखना है, इसमें कुछ नहीं देखना है, no direction, because it is a scalar quantity, arrow arrow कुछ नहीं बनाना है, ध्यान देना, पेपर में बहुत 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 बहुत, बच्चे क्या होता है, question पढ़ते नहीं है, जल्दी बाजी में, electric potential का आप पूछते हैं, तो electric field कर देते बच्चे, इसको ध्यान से समझना, क्योंकि एक ही चीज़ एक style से दो बार पढ़ा दिया, एक field में और एक potential में, अब पेपर में पूछे का सवाल को ध्यान से पढ़ना है, तो क्या होता, बच्चे जल्दी बाजी में रहते हैं, तो potential word को ध्यान नहीं दिया, उन electric देखा, फट-फट-फट-फट-फट-ई वाला कर दिया, गलत हो जाता है, यह चीज़ बहुत-बार बच्चों से हुई है, इसलिए हम आपको सोचा रिमाइन करा दे, तो आप यह note कर ले, उस formula को भी याद कर ले, P upon X square, P upon X square, ओके बच्चों, इसको याद कैसे करेंगा, हम तुमको एक ट्रीप बताते हैं, देखो, सायद हम ऐसे याद कियें, देखो, अगर एक point charge का electric field कितना होता है, Q upon X, मतब आए, एक दूरी, नीचे में एक ही distance होता है, लेकि जब यह P होगा, तो नीचे बढ़ जाता है एक, तो R square या X square जो भी बोलो, जो मानें यह उसका square, समझा नहीं, नहीं समझा, चलो एक बढ़ जान लेते हैं, electric field due to point charge, क्या था, 1 by 4 pi epsilon 0, Q by R square, R square है, जब यहाँ P होता था, तो यहाँ R cube हो जाता था, अगया याद X cube R cube बेखी है, एक बढ़ जाता है, अब थोड़ा साहा हो, चलो अगला देखते हैं, broad side on position या equatorial line पे, broad side on position या equatorial line पे, ठीका बच्चो, electric field due to dipole पर रहे थे हम लोग, पहला पर एक्चियाल पॉइंट पे, आप परेंगे, दूसरा, on equatorial line, on equatorial line, equatorial line को हम लोग broad side on position ही बोलते हैं, ठीक है बच्चो, या सार, ठीक है, तो देखेंगे, इसका diagram याद होगा आपको, इधर side में बनाते हैं, तो यह है dipole, minus q plus q, dipole उल्टा लिया जाता है, हम समझाया थे, torque के वज़ा से, torque का direction सही करने के लिए, ओके, उसके बाद, यह center हो गया, इसका o, और यह पूरा distance हो गया, to a, यानि a, a, इसके perpendicular by center से जो line जाता है, ऐसे नीचे भी बना सकते हैं, उसको कौन सा line बोलते हैं बच्चो, equatorial, इसी line पर हमको कहीं भी निकाना है, कहीं भी, इनी भी है, मालो यहाँ पर एक point P माल लिए, अब इसको इससे मिला दो, क्यों मिला दो, distance के लिए, यह a है, और यह x है, यह किता है, under root x square plus a square, पाइथागुरस थे, यह 90 है, समझ रहा है, फिर उसे तो यह भी निमिला दो, यह भी किता है, under root x square plus a square, अब हम लोग arrow arrow इसमें नहीं बनाएंगे, क्यों है, क्यों है वेक्टर नहीं है, स्केलाड आईए, तो बास डारेक्ट चलू होजाओ, ज्यांसे देखेगे, तो, we want to find, we want to find, total electric potential, electric potential यह नी work done, बारव बताते हम, field करना चाहिए, electric field यहानी force, electric potential यहानी work done, charge को चलाने में किया लिया work done, we want to find, total electric potential at P, दोनो charge के वाज़ा से, due to, minus q and plus q, दोनो, तो चलो, पहले minus q से निकालते हैं, तो potential, potential at P, due to, minus q charge, minus q charge से potential, ठीकर आचो, इस से potential, तो धीवन नाम दे दो, धीवन इक्वाल टू, 1 by 4 by epsilon not, minus q charge upon distance, यहां से यहां चक्तों distance है, square मत कर देना, वो distance, तो अंडर रूट, x square plus a square, समधा कर इस से हुआ, समधा है था हमने, यहां x charge लखो q, इस से r दूरी पर potential निकालना है, तो किता हैगा, q by r, स्कॉर, q by r, को इस तरह, अग्ला, potential, potential at P, due to, plus q charge, plus q charge, बताओ, तो b2 नाम दे दो, 1 by 4 pi epsilon 0, q upon under root x square plus a square, अब total potential निकाल लो, 0 आएगा, total potential, total potential at P, total potential at P, V equal to v1 plus v2, क्या हम इस माइनस को सामने लिखे ले, बिलकुल लिखे लो, minus 1 by 4 pi epsilon 0, q upon under root x square plus a square, फिर plus 1 by 4 pi epsilon 0, q upon under root x square plus a square, यह पूरा cancel होगे, आप देख लो, सेम है, और 0, क्या बात है, यानि यह बहुत अच्छा question आ सकता है, बहुत अच्छा, यानि हम क्या करेंगे, potential 0 मतलब work done 0, अगर हम infinity से charge को इस line पे कहीं भी लाएं, कहीं भी हम क्योंब बोले, गभाँ यहान लो, यहां लो, यहां लो, सेंटर पे लो, तो सब जब पोटेंशियल 0 हो जाएगा, तो कोई potential नहीं है, क्या बात है, कोई work done नहीं होगा, तो यह सवाल पुछाया सकता है, बहुत अच्छा सवाल होगा, बहुत अच्छा objective, दिमाग तुम्हारा ही लियाएगा, कभी-कभी अच्छा गुमा के पूद दिये तो, मतलब एक ऐसा point बताओ, जहां पे डाइपो, electric field होता है, लेकिन potential नहीं होता, क्या बात करें, ये question तो ब है, तो equatorial line, क्यों, अभी तुमने पढ़ा था, इसका electric field यहां पर होता है, 0 नहीं होता, potential 0 देखा, एक उल्टा सवाल भी आता है, कैसा जगा बताओ, जहां पे potential है, और electric field 0 है, बताओ, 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 याद करो, electric field 0 कहा होता है, inside a conductor, किसी भी conductor के, sphere के, hollow conductor के अंदर, electric field 0, यह बात हम पढ़ाएंगे, तो समझेगा, वाट अभी ऐसे बता दिये, ठीका है, तो आप इसको note में याद कर ले, note में याद कर ले, चलो हम लीक देते है, note, आपने note कर लिया यह, छाप लिए, जल जल दी करे, फटा फट हो गया, 1, 2, 3, बताओ, अब अगर हम पूछे चांदो बच्चो, एक, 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 मीर पॉइंट का स्वाल, बहुत बार कमी कर अब जैक्ति बनता है, इस स्पेसल केस, पहला स्पेसल केस, पोटेंशियल एक, सेंटर ओफ डाइपोल, सेंटर ओफ डाइपोल, यह चीज, इलेक्ट्रिक फिल्में भी पराया थे, जान से जाओ, कहीं भी, जीरो ही होगा, समझ मैं आ रहा है ना, परपेंडिकुलर लाइन पे कहीं भी चले जाओ, जीरो हो जाएगा, जो फिर भी निकाल देते हैं, तो पोटेंशियल एक, मीट पॉइंट निकालना है, तो वी इकोल टू, डारेक्ट धी वन प्लस बी टू कर दे, यहां तो कावी होगा, ढरा इसके वाज़ा से पोटेंशियल यहां पे, कितना होगा बताओ, वन बाइप Fourрьपाई Epsilon- noad, माइनस Q अपउन ए, जो दूरी A है, समझ गया, और उसके वाज़ा से क्या होगा, यह माइनस सामने आ जाएगा, यहां लिखतें, और यह कट के कितना अगया जीरो ऐसे कड़ ते तो गहाई है पॉम्से चीरो होता है प्टेली डन्टा अगला पॉंप अला ऑमो अन एक्वीटॉरियल लाइन और लाइन की बास करें अँओन इपविटॉरियल लाइन एलेक्ट्रीक फील्ड लाइन दृबि प्रत इंश स्यलीजिकिह मत्तब इल्विट्रीटिक ही प्रेज्टेंट की प्रेजेंटpark पॉटनचियाली जीरो ऑध दिमाग में लेएँ कोई जरूरी नहीं है कि जहां फिल्ड होँ होगा बहुत जबॉम यहां पोतेंसील हो सकता है तीसरी भाइंट यह लिखी लो अगला इंसाइड हॉलो कंडक्टरं इंसाइड हॉलो कंडक्टरस रो मोखला कंड़क्टर ले लो अंदर से खाली होना चाहिए तो इलेक्ट्रिक फिल्ड उसके अंदर जीरो होता है बड़ पोटेंशियल जीरो नहीं होता है हम पढ़ाएंगे बड़ ऐसे सुन लो उल्टा ठीक है फीलो गया यस सर तो हमने आपको डाइपोल का परा दिया ठीक है अब हम लोग कुछ कोशन करते हैं आप यह नोट करो फिर हम कोशन लिखके देते हैं यह कोशन देखो बच्चो यह बहुत असान कोशन है बड़ कॉंसर पूरा किलियर कर देगा अगर थोरा रत्ती भर भी टूंको डाइउट है कि कौन चार्ज लाना है कौन सोर्स चार्ज ह तो जरू करो ठीक है दो बच्चन क्या है कल्कुलेट पोटेंशियल एट एप पॉइंट पी दिव टू एचार्ज मतला मेरे पास एक चार्ज है यहां पर फोर इन्टू 10 का पावर माइनस 7 कूलं में इससे एक पॉइंट दूर ले लो पी दिखरा है क्या बढ़ा है क्या ब सब्सक्राइब पोटेंशियल डेवलाप हो जाता है समझ में आ रहा है जब तुम वहां पर उस पॉइंट पर चार्ज को लेके आओगे तो तुम वह वर्क करना पड़ेगा उससे पता चल जाए कितना पोटेंशियल है लोकेटेट एट 9 cm यह दूरी कितनी है 9 cm दूर है इस से दूरी हमेशा इस चार्ज से ले रहा है यह सोर्स चार्ज हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फ्रमूला सब्रूद जानता है वन बाइप वोड़ फाई एफसाले नॉट चार्ज जो बना रहा है पोटेंशियल अपान इसी से दूरी तो 9 cm यह आप अभी हम फ्रमूला लिख रहें अब इसका वैलू सब को याद होगा 9 into 10 का पावर 9 चार्ट कूलम में है फिजिक्स में एक चीज ज्यान डखा जाता है साड़े चीज SI में हो यह SI में नहीं है इसको 9 by 100 लिखेंगे समझा रचो मीटर बिलकुल अब यह 9 से 9 कैंसल हो गया और यह पलट के उपर जाएगा तो V का बैलू आ गया 4 into 10 का पावर 9 minus 7 दिख रहा है पावर पावर आड़ हो गया 9 minus 7 और यह उपर जाएगा तो plus 2 100 उपर चला जाएगा तो 10 का पावर plus 2 यह आ गया 4 9 plus 2 11 11 minus 7 तो 10 का पावर 4 यह आ गया वोल्ट पोटेंशल का इनिट क्या है पच्छो वोल्ट तो 4 into 10 का पावर 4 वोल्ट होगा ठीक है आगे बने जाएगा अब बी पार्ट देखो इसका बी पार्ट बहुत इंपोर्टन है वोड़ा फाइंड द वर्क डान इन ब्रिंगिंग इस चार्ज यह इस चार्ज को हम ला रहे हैं कहां से ला रहे हैं इन्फिनिटी से ला रहे हैं किस पॉइंट पे ला रहे हैं to the point P मतलब उससे वहां तक लाने में work done बताओ चलो clear हो गया होगा work done हमने पढ़ाया था यह potential की फामुले से आ जाएगा potential का फामुला होता है work done upon bringing वाला चार्ज यह clear होगे आप जिसको नहीं समयदा लिखते जाएगा यह जो चार्ज हम लाएं है और इस फामुले में जो चार्ज है वो source चार्ज है तो हमने इतना चार्ज लाया है यह फामुले यहां से potential into charge कर तो work done आ जाएगा तो work done equal to potential into charge बात देखिए या direct formula भी लगा 4 into 2 into 10 का power minus 9 तो 4 to the 8 into 10 का power minus 5 जूल वाकड़न इतना होगा ठीक है बच्चों बहुत काम work done है देख लो अगला question है does it depends on path चलो एक बात बताते हैं तुम पढ़े होगे 11th में work done by conservative force do not depend on path पढ़े हैं मतला conservative force कौन सा force होता है वैसे force जिसके द्वारा एक round trip पे किया गया work done 0 मतलब इधर से लाए तो work done plus में इधर ले गाए तो work done minus में total work done 0 तो no answer है no do not depend on path कोई बहुत क्यों क्यों क्योंकि electrostatic force याद रखना electrostatic force electrostatic gravitation magnetic जितने force तुमने पढ़ा जितने force पढ़े friction को छोड़ दो viscosity को छोड़ दो दो चीजे वो path पे depend करता है friction और viscosity वो सब के सब conservative है तो electrostatic force is conservative force is conservative force what is conservative force the force by which work done in a round trip is zero ऐसा पोल जिसके द्वारा किया गया work done एक trip में पुड़ा ऐसे गोल घूम जाओ तो कितना वगणा आएगा जीरो आएगा चलिए आगे बढ़ते हम लोग अगला question लेते हैं आप यह बना लिए बहुत अच्छी बात है next question हम लिखते हैं तो यह question भी as usual है electric field में भी ऐसा question किये थे कि दो चार्ज रखा है बताओ कहाँ पर electric field zero होगा तो ऐसा ही question यह भी है हमारे पास दो चार्ज है दो चार्ज है एक है 3 into 10 का power minus 8 coulomb and minus 2 into 10 का power minus 8 coulomb और located 15 cm उनके बीच का distance है 15 यह q1 हो गया यह q2 हो गया at what point on the line joining to charge यह दो चार्ज को join करने वाला यह line है द्यान से एक चीज़ फील करना भर्चो द्यान से फील करना अब कहाँ पर इसमें electric potential zero होगा तो अक्सर हम लोग क्या करते एक point अपने मन से मान लेते जहां पर zero है और वो इससे x दूरी पर है ऐसा करके हम लोग x निकाल देते बट एक potential के सवाल में एक चीज़ और सीखेगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अगर तुम बात करो जहां सुनना इलेक्ट्रिक फील्ड के अगर बात करो कहां zero है तो आप बीच में कहीं एक point आता था जहां पर zero होता था equilibrium आता था मतलब net electric field zero ओके हम लोग इसमें बस यहीं बीच में चेक करते थे इधर चेक नहीं करते थे क्यों क्यों क्योंकि कभी भी चार्ज के इधर साइड में electric field zero नहीं हो सकता है याद रखना कभी zero नहीं हो सकता है क्यों क्यों क्योंकि एक के पास में है तो electric field कम र्यादा हो जाए ओके और सुनो लेकि GBोटाइंसियर में आपको इधर भी चेक करना होंगा क्योंकि इनुदें नहीं गोला कि बीच वेक पॉइक ने बहुता पर वहारा है थी में दोनों चार्ज के बीच में कहा पार पटाइंसियर बहुता उस क्योंकि आप बीच में नहीं बोला let a point P between Q1 and Q2 such that ऐसा लेना है कि Q1 से जो distance है distance from Q1 distance from Q1 is X समय में आ गया distance from Q2 कितना हो जाएगा 15 minus X तो गलत total हमने माल लिया है 15 तो यह 0.5 होगा 0.15 क्यों मीटर ने बनाओगे न minus X ज्यान देना यह छोटी छोटी बाते हैं मगर मोटी बाते हैं गलत हो जाएगा नहीं तो चलो अब क्या करेंगा अब लोग total potential at point P0 direct करते हैं total potential at P0 क्यों हमने माना है कि उस जोगत 0 है तो क्या करेंगे total potential के लिए तुमको भी पता है V1 प्लस V2 V1 मतलब इसका potential V2 एन इसका potential sign के सांद तो V1 आ जाएगा 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 अपान उससे दूरी R1 समझी रहा होगा दूसरा आ जाएगा 1 by 4 pi epsilon 0 Q2 अपान उससे दूरी अभी पढ़ाया थे potential का superposition principle अब देखो तो V1 इक्वाल तो आ जाएगा ध्यान से देखेंगा 1 by 4 pi epsilon 0 अजाएगा और Q1 अपान R1 प्लस Q2 अपान R2 यही करना है अपको तो ध्यान से देखो equal to 0 करना equal to क्या करना है? क्योंको total potential क्या है? 0 है इसका भैल हुआएगा 9 into 10 का power 9 Q1 यह charge है 3 into 10 का power minus 8 upon distance X फिर आगे उसके बाद देखेंगे plus यह minus में है तो यह minus लिख दे plus minus minus 2 into 10 का power minus 8 upon upon बताओ क्या? upon में आएगा 0.15 minus X समझा? distance यहाँ से equal to 0 अब यह तो 0 में चला गया divide होने 10 का power minus 8 भी common हो जाएगा यह direct उठाक इधर रग दो यह 0 में चला गया 0 upon anything 0 इसको उठाक उधर कर लो तो 3 into 10 का power minus 8 upon X equal to यह उधर चला गयागा plus हो जाएगा 2 into 10 का power minus 8 नीचे में 0.15 minus X यह इससे कट गया अब क्या बचा? 3 upon X equal to 2 upon 0.15 minus X ठीका बच्चो? यहां से X निकालना कोई बड़ी बात नहीं है छोटे बच्चो का काम है आप भी कर सकते है तो फिर भी हम कर दे रहा है आगे कि इधर धान दो अब देखेंगे अब इसको cross कर दो cross multiply अब इसको इधर ट्रांसफर कर दो X इसको आप सेंटीमीटर बना लो that is X का वैलो 9 सेंटीमीटर कहां से दूरी लिया हमें फ्रॉम Q1 Q1 से 9 सेंटीमीटर यहां से 9 है यहां से कितना हो को बताओ 15-9 15-9 6 सेंटीमीटर अब केस्टू करेंगे केस्टू करेंगे केस्टू में क्या मालेंगे क्एस्टू में मैंने knowing यह पॉइंट पी बाहर है कुरी पाहर है एक्षियल लाइन पे कि ज्यान दें बच्योग केस्टू कि ऐसा करना पने प iemand पॉटेंगे क्यों अगर मैं भीशे बोलें तो नहीं करतेWhen हख혼 On Right Side Of Q2 Q2 से Right Side पर यहां पर मानने Point पी अब इसकी दूरी फिर से देख लें X मानले पर यहां से हमेशा X मानले एक का X मानल Пosh तो आप बताओ यहां से दूरी केतना हो जाएगा कौन बता रहा है नहीं समझाओ दो यह दोनों के पीर का 15 है distance था ना यहां से दूरी हमने x माना at distance अच्छा यह इधर भी रह सकते थे at distance x from कहां से q1 यहां से अगर यह 50 है और यह बीच का 15 है यह कितना बचेगा माइनस कर देंगे यह कितना अगर बताओ x में से माइनस कर दो 0.15 सबको समझा क्या यह 0.15 उसको माइनस कर दिये चलो उसके बाद फिर ऐसी करते जाओ डारेक्ट करेंगे ध्यान दो total potential at PE0 तो ऐसा लिखे क्या वी इक्वल टू ग्लस वी टू इक्वल टू डारेक्ट डारेक्ट वी इक्वल टू माइनस वी तू यह साही है तो V1 इक्वाल टू माइनस मीडिय। V1 का भाई लिखो 1 बाई 4 पाई एपसाले नॉट यह जल्दी बन जाए रहा चार्ज देखो चार्ज तो हमें दो Q1 लिखते हैं Q1 अपाउन आर वन यहाँ पे 1 बाई 4 पाई एपसाले नॉट माइनस है Q2 अपाउन आर टू जहां से देखना है स्केलर में साइन बहुत इंपोर्टेंट है साइन ने चुपना चाहिए कहीं भी अब देखो आगे अब यह तो इससे कट गया पुड़ा अब यहाँ क्या बचा प्लस Q1 बाई R1 और यहाँ बचा माइनस Q2 बाई R2 बैलू डाल दो 3 इंटू 10 का पाउवर माइनस 8 अपाउन X और यहाँ पर आएगा माइनस अप माइनस 2 इंटू 10 का पाउवर माइनस 8 प्लस हो जाएगा यह और डिस्टन्स आजाएगा X माइनस 0.15 माइनस माइनस प्लस और यह कट जाएगा इदर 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 यहाँगा फिल से वहीं पे 3X इक्वल टू अपाउन X माइनस 0.15 अब इसको इदर लाओ इसको इदर ले जाओ तो 3X माइनस 2X क्या बचेगा X इक्वल टू 0.15 यहाँ इस चार्ज से दो जगा जीरो हुआ एक यहां समझना इस चार्ज से एक 9 सेंटीमीटर पे जीरो हुआ और एक 45 पे भी बोलो समझ में आ गया यह सर तो एक लाइन पे पोटें दाइपोल के लिए हैं कंफ्यूज मत होना वो डाइपोल के लिए डाइपोल मतलब टू इक्वल चार्ज रहेगा तो बिल्कुल सेंटर में जीरो होगा अन इक्वल रहेगा तो थोड़ा इदर किसके रव एक ची देखो चार्ज इतना बड़ा हुआ उसके तरफ चला गया ह है आज का पोटेंसियल को कौन-कौन फाक्टर अफेक्ट करते हैं कभी-कभी अच्छे अब्जेक्टिफ बनते हैं जैसे एक सवाल आता है अक्सर बोड में पुछा गया है सीबीसी बोड वाले कोई देख रहे हैं तो कि मेरे पास एक चार्ज कंड़क्टर है और इसके पास एक अंचार्ज कंड़क्टर लाएं जिसका पोटेंसियल क्या होगा चेंज होगा नहीं चेंज होगा बड़ेगा घटेगा फाला सवाल दूसरा एक प्लस चार्ज लाए तो तीसरा एक माइनस चार्ज लाए तो ऐसे सवाल सीबीर सी बोड में आते रहे हैं आते रहे हैं सबंढ़्ड है अगला फाक्टरस अफेक्टिग्स अफेक्टिंग ये पोटेंशियल थीक है है एक तो ने इलेक्ट्रीब पोटेंशिएल्ग और C которого a Thank you मतलब आपके पास पहले से कोई एक conductor object है प्लेट है कुछ भी है इस पे चार्ज है चार्ज है तो आपसके चारों तरह potential होगा आप कोई दूसरा चार्ज लाओगे तो work done करना परेगा potential कहीं मतलब है तो इसको कौन-कौन से factor है जो इसके potential को कम जादा कर सकते हैं जैसे आप electric field के factor जानते होंगे medium पर depend करता है चार्ज पर depend करता है दूरी पर depend करता है समझना है उसी तरह एक conductor पर हमारे पास charge है और उस charge conductor के पास charge है तो electric field भी होगा potential भी होगा दोनों होगा चार्ज होता है अब सवाल है कि इसको कम जादा कैसे करेंगे तो पहला depend करता है तूम potential का formula देख लो B equal to 1 by 4 pi epsilon 0 यह conductor है conductor में area होता है यहाँ पर surface charge density लिया जाता है क्या लिया जाता है surface charge density sigma upon r square ऐसा हो जाएगा कहां से हैं हम बाद मता देगे यहां q by r चलो ऐसा देखो 1 by 4 pi epsilon 0 q by r यह तो समने देखा होगा तो पहला factor है quantity of charge सिंपल सी बात है quantity of charge देखो जब हम एक चीज़ को बदलेंगे तो बाकि सब constant रखते हैं याद रखना इस बात को एक चीज़ को चेंट करेंगे तो बाकि सब constant तो potential is directly proportional to charge मतलब अगर किसी conductor पर चार्ज बराते जाओ बराते जाओ तो potential भी बढ़ेगा बहुत सिंपल बात है बहुत सिंपल बात है कि potential जो होगा वह इंक्रीज होगा अगर चार्ज इंक्रीज हुआ अगर दूसरा हो जाएगा distance distance from conductor यह भी important है बहुत अच्छी बात है जैसे यह आप एक चार्ज रखें अब जिससे जितना दूर जाओगे potential कम होगा जितना पास आओगे बढ़ेगा भी प्रपोर्पोर्शनल टू वन बाई आर वन बाई आर मत्तब अगर दूरी बढ़ाओगे तो potential बढ़ेगा सोड़ी घटेगा इफ डिस्टेंस फ्रॉम चार्ज फ्रॉम चार्ज या कंड़क्टर फ्रॉम कंड़क्टर भी लिख सकते हो अगर डिस्टेंस इंक्रीज किये तो वीड दिक्रीज हो जाएगा ठीक है यह दो फैक्टर एज यूज हुआगा तीसरा समझना ध्यान से तीसरा समझना नेचर ओप मीडियम या प्रिजेंस ओप अनदर मीडियम वेली है जो हमने वार भार तुम को यह चीछ पढ़ाया है कि यह फ्रॉमूला तुम पढ़ते हो एर के लिए है one by four five epsilon not q by r यह किसके लिए वाई लिए बताओ एयर एयर में क्यों क्योंकि यह epsilon not जो है उसको बोलते है परमीटिवीटी ऑफ एयर अगर फॉर अनदर मीडियम होगा अगर फॉर अनदर मीडियम होगा तो इस विल भी four five epsilon not into k k is dielectric constant of this medium that medium कि यह क्या है पढ़े हां तुमने dielectric constant dielectric constant dielectric constant यह इसका एक और नाम थो बताओ परमीटिवीटी ऑफ दाट मीडियम रिलेक्टिव परमीटिवीटीव इसको बोलते थे बिल्कुल बोलते थे तो तुम किसी भी दूसरे medium का potential निकालोगे इसको इससे divide कर दो त्या जाएगा v naught upon k देखो यहाँ पर k से divide हो गया feel करो यह formula देखो यह देखो क्या हुआ इसमें k से divide हो गया यानि दूसरे medium में potential decrease हो जाएगा potential potential जो होगा वो decreases by k times यही चीज सेम एज electric field सेम एज इलेक्ट्रिक फील इलेक्ट्रिक फील भी पढ़ाएगा आपको e naught upon k सेम यहाँ भी वह ही था यानि electric field घटता है potential घटता है force घटता है दूसरे medium में जाने पर यह formula लगाना है और हवा के लिए लगाना है सबको पता है के डाइलेक्ट्रिक कॉंस्ट्रेंट्रिक या रिलेक्टिक पर्मिंटिविटी भी बोल सकते हो तीन फैक्टर भी आपको समझ में आ गया होगा बहुत असान है अब चार दो अगला दो फैक्टर सब्थोर असा है उस पर क्यों चार्ज है इसी कंड़क्टर को हम बढ़ा कर दिये चार्ज बीना बढ़ाएं सेम चार्ज बस एरिया ज्यादा इसमॉल ए एरिया बढ़ा दिये तो क्या होगा मालनों हमें पॉइंट सेलेक्ट करें इससे कुछ दू मीटर दूरी पर यहां पॉइंट इससे भी दू मीटर दूरी पड़े पॉइंट तो सब सेम रखा मनें चार्ज सेंट इसें बस एरिया बढ़ा है तो क्या होगा बताओ पोटेंसियल चेंज होगा नहीं होगा एक बच्चे नहीं होगा तो जवाब है गलत क्यों गलत क्यों यहां जो चार्ज लिया जाता है वो चार्ज पर यूनिट एरिया है चार्ज पर यूनिट एरिया या चार्ज पर यूनिट वॉलूम यह चे तुमने पढ़ा अगर हम लाइन की बात करें तो चार्ज पर यूनिट लेंथ होता है अगर हम सीट की बात करें तो चार्ज पर यूनिट एरिया होता है अगर हम कि चार्ज पर यूनिट वॉलूम डिक्रीज हो जाएगा फील करो इसको मतलब क्यू चार्ज पाले इतने दूर पे था वहीं क्यू चार्ज फाइल गया यहार जगा चार्ज की मत्रा कम हो गई समझा तो चार्ज कम हो गया तो पोटेंशियल भी डिक्रीज हो जाएगा बहुत अगर बढ़ा दिये तो पोटेंशियल घट जाएगा कंड़क्टर का बिना कुछ चेंज किये ठीक है अगर आगे बारते हैं अब अब लोग ध्यान से समझेंगे चौथा पांचवा फेक्टर है पांचवा फेक्टर है प्रेजेंस ओफ प्रेजेंस ओफ अनदर कंड़क्ट मतलब दूसरा कंड़क्टर होने से देशें मेरे पास एक पहले से बहुत इंपॉर्टन्ट है यही समाझेंगे मेरे पास पहले से एक प्लस चार्ज का प्लेट है क्यों इसके पास हम एक अन्चार्ज प्लेट ला लिए कैसा ला लिए बच्चों अन्चार्ज तो क्या होगा पोटेंसियल अंबार से ला लिए तो वीडिक्रीज होगा बताओ क्यों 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 प्रिक्वाम बताते हैं यह फ्लस चार्ज है इसमें इंडक्शन से कौन सा चार्ज डेवलप हो जाएगा माइनस ज़्यांस समझना तो यह लिखना आपके तूवें वैन वैन uncharged conductor is placed near charged conductor, जब एक uncharged conductor को आप एक charge conductor के पास रख दोगे, when a uncharged conductor is placed near charged conductor, then uncharged conductor get negative charge by induction, अब शालो यार करो, इसका potential plus में होगा, इसका potential minus में, मालवो तुमने कोई भी point से लेकिया, इसका value plus में, इसका value minus में, total add करोगे, घटेगा की बढ़ा, सोचो, सोचो, कम हो गया, समझ में आया, अभी हमने 2-3 सवाल बनाया था, उसमें एक plus होता था, Q minus, याद करो, दोनों subtract हो जाता था कि नहीं, अगर दोनों plus रहता तो बढ़ता, तो समझ में आया, potential decrease हो जाएगा, समझा, इसका potential plus में होगा, 10 volt इसका minus में, total zero भी हो सकता है, फील हुआ नहीं हुआ, फिर से देखो, potential के formula में charge का sign लेना है, इसका formula में Q plus मिलोगे, इसका minus मिलोगे, तो दोनों subtract होगा ना, जब total निकालेगे, कहीं भी, यहाँ पूछो, यहाँ पूछो, यहाँ पूछो, टोटल निकालो गया, तो टोटल नो subtract होगा, subtract होगा, तो घटेगा ही ने वहीं, आपको यह बात तो समय में आगया होगा, एक plus के पास, एक minus वाला लाए, अंचार्ज लाओ या minus लाओ, बात एक ही हो गया, तो पोटेंसियल घटेगा, नोट कर लो इसको, और अगर हम एक plus चार्ज के पास, एक और plus वाला ही लेके आजाएं, तो पोटेंसियल बढ़ेगा, वाओ, ग्रेट, आप सोचो, electric field क्या होगा, पताओ, electric field क्या होगा, electric field क्या होगा, पताओ, electric field एक vector quantity है, उसको अलग अलग जगा पर चेक करना होगा, इधर अलग, इधर अलग, इधर अलग, कराया हमने, कराया ना, कराया ना, इधर इधर जीरो बीच में होता था, इसमें बीच में बढ़ जाता था, इधर जीरो, इधर जीरो, निगट गया, इधर घट गया, इधर बढ़ गया, प्लस के बीच में प्लस लाओगे तो बीच में 0 इधर इधर होता था यह सब चीज़े आपने परा दिया अगर आपने नहीं देखा है तो इलेक्ट्र स्टार्टिस का 9th और 10th लेक्चर देखो जाके 9th और 10th ठीक है बच्चो चलिए तो ऐसे मेरे मन में आगे तो पूछ ले यह सब्कूर में इसलिए प्लस चार्ट के पास बीना चार्यूला कंडॉक्टर लाए तो भड़ेगा अगर प्लस के पास माइनस लाओ तो भी घटेगा प्लस के पास प्लस लाओ तो बढ़ेगा तो इसका भी प्लस में दोनो एड होगा अलवेच कहीं भी तीनों जग़ा सब्सक्राइब करता है तो भाई यह चार्ज कंड़्टर के बीच का अलग कंडिशन बताएंगे इधर बताएंगे बढ़ा की घटा इधर याद करो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फिल रहा है यहाँ पर बीच में सिग्मा अपन एपसाले नौट होता था एड होता था और यहाँ यह तो याद होगवा इधर घट गया इधर फिल क्यों मियाद देरा घ्रस तरहाँ होता यह थो यह बढ़ा दिए मैं नहीं है अब दूसरा सिट लाए ten यह बढ़ गया दबल हो गया कॉड़कर इसमें डबल होगया नियों यह चल खेंब दिलै यह होगा चलिए है तो हम उमीद करते हैं आपको यह सारी चीज़े आ गई है समझ में ठीक है बच्चो तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं फटाक से इसको नोट कर ले आप ये plus charge लाला भी लिखना भुच्छो, हूँआ न, कि फ्लस charge के पास, अगर हम plus charge लाला conductor लाए, तो potential बढ़ेगा, यारो लिखो, plus के पास minus लाए, तो घटेगा, plus के पास uncharch लाए, तो भी घटेगा, क्यों हो? तो को इंडक्शन से माइनस हो जाएगा, ओके, गेट इट, ये दो कॉइंट बहुत इंपोर्टेंट था, चलिए, इसको हम लोग आगे भी वेरिफाइग करेंगे, जब हम कैपेसिटेंस प्राएंगे न, देख अभी थोला से बता जते है, कैपेसिटेंस का फर्मूला होता है एपसाले नौट एबाइडी, तो वहां पर हम ये चीज़ को वेरिफाइग कर देंगे, कैपेसिटेंस प्राएंगे तो जरूर बताएंगे, आप मेरे को याद दिलाना कमेंट में, ठीका है, ये मतलब इसको प्रूफ करेंगे, अभी तो ओरल हमने बताया, समझा दिया, ऐस रो आएगा, चार्ज पर यूनिट वॉलूम, तो वॉलूम बढ़ गया, तो आभी आपने देखा टाइम बहुत ज्यादा होगया है, आज का लेक्चर करना परेगा, यहीं खतम, तो मिलते अगले लेक्चर में और पढ़एंगे, खूब शुरफ सा चीज, इक्वी पोटें इसको ठीक है, ओके बच्चों चलिए मिलते अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहें, all the best